तो कहानी की शुरुआत में हम नरगिस को देखते हैं, जो कि अभी भी अपने ट्रॉमा से गुजर रही होती है। मूवी के फर्स्ट पार्ट में उसका किडनैप हो गया था, जहां पर कई बार उसका रेप हुआ था और अभी भी वो उसी ट्रॉमा में है, जिसकी वजह से उसकी मैरिड लाइफ भी ख़राब हो रही थी और आज अपनी एनिवर्सरी के दिन भी उसका मूड ख़राब होता है। यहाँ पर उसका हस्बैंड समीर उसे चिल करने की कोशिश करता है, लेकिन वो कैसे भी करके उसकी हेल्प नहीं कर पाता। ऐसे ही समीर जाता है अपने फ्रेंड के भाई के डेथ एनिवर्सरी पे, जहाँ पर उसके फ्रेंड के भाई और उसकी वाइफ के डेथ एक एक्सीडेंट में हो गई होती है, पर उनकी एक बेटी होती है जो कि अभी भी जिंदा होती है। यहाँ पर समीर का फ्रेंड ये बोल रहा था कि वो उसे किसी ऑर्फनेज में डाल देगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता है अपने काम की वजह से और वो हर जगह एक पाँच साल की छोटी बच्ची को लेकर के नहीं जा सकता। तो यहाँ पर समीर उसे ये बोलता है कि वो कुछ दिन के लिए नंदनी, जो कि उसकी भतीजी का नाम होता है, उसे वो समीर के साथ में छोड़ दे। अगर नरगिस को उसके साथ में अच्छा लगेगा तो वो दोनों उसे अडॉप्ट कर लेंगे। समीर ऐसा इसलिए करता है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि हो सकता है इस बच्चे के साथ में नरगिस एक नई शुरुआत कर सके और अपने पुराने सारे गम को भूल जाए। पर नरगिस यहाँ पर अपने घर में एक छोटी बच्ची को देख करके और भी ज़्यादा परेशान हो जाती है, क्योंकि उसे हमेशा यही याद आता रहता है कि अगर चीज़ें इतनी ख़राब नहीं होती तो शायद आज उसकी भी एक बेटी होती। वो नंदिनी के साथ कैसे भी करके बॉन्ड नहीं बना पाती है। इनफैक्ट वो उसे अपने रूम में भी नहीं आने देती है। नंदिनी का रूम अलग होता है जबकि वो एक छोटी बच्ची होती है, लेकिन धीरे धीरे करके नरगिस और नंदिनी की बॉन्डिंग बनने लगती है और फाइनली नरगिस मान जाती है और समीर उसे अडॉप्ट कर लेता है। वो उसे स्कूल भेजते हैं, उसे बहुत प्यार करते हैं और धीरे धीरे करके वो तीनों एक हैप्पी फैमिली बन जाते हैं। पर अब जब यहाँ पर नंदिनी एक लड़की के साथ जब स्कूल से वापस आ रही थी, ये लड़की उससे बड़ी होती है और नंदिनी रोज़ उसी के साथ स्कूल से वापस आती है। तो वो लोग यहाँ पर आइसक्रीम खाने के लिए रुक जाते हैं कि तभी वहाँ पर उन्हीं के स्कूल के तीन लड़के आते हैं और एक ब्लू कलर की वैन में उसे किडनैप करके ले जाते हैं। वो लोग नंदिनी को भी किडनैप कर लेते हैं क्योंकि वो भी उस वक्त उसी लड़की के साथ में होती है। अब ये सारी बातें स्कूल को पता चलती है और स्कूल तुरंत ही समीर को इन्फॉर्म कर देता है। समीर जाता है पुलिस स्टेशन में, जहाँ पर अभी तक उसने नरगिस को कुछ भी नहीं बताया होता है और यहाँ पर उसी दूसरी लड़की का भाई भी आया होता है। यहाँ पर वो लोग घंटों तक वेट करते हैं पर कोई भी एफआईआर नहीं लिखता है। और अब इस सबसे परेशान होकर के समीर उसे आइसक्रीम मैन को ढूंढ लेता है और उसी के साथ उसी डायरेक्शन में निकल जाता है जिस डायरेक्शन में वो वैन गई होती है। यहाँ पर वो रास्ते में लोगों से पूछता रहता है कि उन्होंने कोई ब्लू कलर की वैन देखी है और अगर देखी है तो वो किस डायरेक्शन में गई है। दूसरी तरफ पुलिस को पहले से ही शक होता है कि ये काम किसने किया है, तो वो लोग जाते हैं सीधे ठाकुर जी के पास में। ठाकुर जी एक बहुत बड़ी पावरफुल लेडी होती है और वहाँ जा कर के पुलिस उन्हें सारी बातें बता देती है। ठाकुर जी यहाँ पर अपने ड्राइवर को कॉल करती है और उनका ड्राइवर उन्हें ये बताता है कि उनके पोते बच्चों ने ही दोनों लड़कियों का किडनैप किया है और इस वक्त वो लोग फार्म हाउस में हैं और उनके साथ बहुत गलत कर रहे हैं। पर यहाँ पर ठाकुर जी की सोच बहुत ही ज़्यादा घटिया होती है और अपने पोते को कान पकड़ के समझाने के बजाय वो उसके कामों में उसका सपोर्ट करती है वो एक कसाई को बुलाती है और ये कहती है कि दोनों लड़कियों को काट के अलग अलग जगह पर डाल दो ताकि पुलिस को कुछ भी ना पता चले। और पुलिस उनसे डरती है इतनी ज़्यादा कि वो लोग इस केस में बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं। दूसरी तरफ समीर यहाँ पर लोगों से पूछते पूछते एक गांव के खेत में पहुंच जाता है। यहाँ पर खेत में जब वो लोग ढूंढते हैं तब उन्हें दोनों लड़कियों की बॉडी मिलती है। दोनों की सांसें चल रही होती है पर उन्हें बहुत ही बुरी तरह से मारा गया होता है। वो लोग उन्हें तुरंत ही हॉस्पिटल में लेकर के जाते हैं, जहाँ पर हॉस्पिटल में नंदिनी की डेथ हो जाती है और वो जो दूसरी लड़की होती है वो कोमा में चली जाती है। अब यहाँ पर समीर बुरी तरह से टूट जाता है और तभी वहाँ पर जो दूसरी लड़की का भाई होता है वो समीर को बताता है कि ये काम किसने किया है, क्योंकि उसे पहले से ही पता होता है कि उस लड़की के स्कूल में कुछ लड़के उसकी बहन को परेशान कर रहे हैं। वो उन्हें बच्चों के बारे में सब कुछ बता देता है। यहाँ पर हॉस्पिटल से समीर को ये भी पता चलता है कि दोनों ही लड़कियों के साथ रेप हुआ है। जब ये सारी बातें नरगिस को पता चलती है तब वो समीर से और भी ज़्यादा दूरियां बना लेती है। वो ये कहती है कि जब तक उसकी बच्ची के रेपिस्ट को सज़ा नहीं मिल जाती है तब तक उनके बीच में कुछ भी सही नहीं होगा। अब ऐसे कुछ वक्त बीत जाता है पर पुलिस यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रही होती और केस वहीं पर टिका होता है। एक दिन समीर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो जा करके उसी केस को हैंडल करने वाले पुलिस वाले के घर में जा करके उसे बहुत पीटता है और उससे पूछता है कि वो इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं कर रहा है, कि तभी वहाँ पर दूसरे पुलिस वाले भी आ जाते हैं और अब समीर को एक ऑन ड्यूटी ऑफिसर के ऊपर हाथ उठाने के लिए जेल में भेज दिया जाता है। यहाँ पर जेल में ठाकुर जी उसे मारने के लिए एक दूसरे आदमी को भेजती है जो कि पहले से ही जेल में होता है। अब ये सारी बातें यहाँ पर जेल में हर किसी को पता होती है और ऐसे ही समीर का जो सेलमेट होता है उसे भी पता होती है। समीर का सेलमेट उसे एक कैंची देता है और ये कहता है कि अगर वो इस आदमी से बच गया तो फिर वो उसकी हेल्प करेगा। समीर यहाँ पर उस आदमी से बच जाता है और उसे मार देता है और अब फाइनली उसका सेलमेट उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है। उसका सेलमेट एक कसाई होता है और बाहर उसकी फैमिली होती है और वो आदमी जिसे कि ठाकुर जी ने बोला था कि दोनों लड़कियों को काट करके मार दो, वो इन लोग का दुश्मन होता है। तो यहाँ से ये कसाई उसकी हेल्प करने के लिए रेडी होता है और अब कुछ वक्त बाद समीर भी जेल से निकल जाता है। यहाँ से जैसे वो निकलता है वैसे वो अपने कसाई फ्रेंड के घर पे जाता है, जहाँ पर उसे ये पता चलता है कि उनके दुश्मन कसाई का एक इलाका है और इस इलाके में काफ़ी दिनों से ठाकुर जी के घर से खाना आ रहा होता है। समीर समझ जाता है कि वहाँ पर कोई ना कोई तो ज़रूर है, हो सकता है वो बच्चों ही हो, तो इसलिए वो मुहर्रम के दिन वहाँ पर जाता है और अटैक करता है। जब वो एक एक करके सबको पीटते हुए अंदर पहुँचता है तब वो ये देखता है कि वहाँ पर तो ड्राइवर, वो कसाई और बच्चों का एक दोस्त होता है। वो कसाई को तो वहीं पर मार देता है और वो ड्राइवर को और बच्चों के दोस्त को उसी जगह पर लेकर के आता है जहाँ पर उन्हें नंदनी और वो लड़की मिली थी। ड्राइवर यहाँ पर बोल देता है कि उसकी कोई भी गलती नहीं है, वो लोग उससे बहुत ज़्यादा पावरफुल है और वो उनके अगेंस्ट कुछ भी नहीं कर सकता है और उसकी बेटी के साथ गलत करने वाला यही है। जैसे ही समीर को पता चलता है उसका गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और वो उसी वक्त उस लड़के को मार देता है और उसे पेड़ से टांग करके चला जाता है।
साथ में वो ड्राइवर को भी अपने साथ में रख लेता है, क्योंकि अब ड्राइवर एक विटनेस है जिसने कि सब कुछ होते हुए देखा था कि कैसे उसके बच्ची के साथ और उस लड़की के साथ गलत हुआ है। आगे वो ऐसा ही जो इस केस को हैंडल कर रहा था वो जा करके समीर से मिलता है और वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो कैसे भी करके उसकी हेल्प नहीं कर पाएगा और उसे इंसाफ भी नहीं दिला पाएगा। यहाँ का जस्टिस ऐसा ही होता है, इसलिए अब समीर को अपने आप ही जस्टिस करना पड़ेगा। और अब वो उसे बच्चों की लोकेशन बता देता है। बच्चों इस वक्त इजिप्ट में होता है जहाँ पर उसके पिता भी होता है। तो अब यहाँ से समीर उसी लड़की के भाई को लेकर के इजिप्ट में जाता है, जहाँ पर अभी तक उस लड़की को भी कोमा से होश आ गया था और उसने उन सभी लड़कों के नाम बता दिए होते हैं। अब ये लोग पहुंच जाते हैं इजिप्ट में। इजिप्ट में जाकर के समीर यहाँ पर एक किलर को हायर करता है, साथ में काफ़ी सारे इलीगल गन्स लेता है और पहुंच जाता है बच्चों को मारने के लिए। यहाँ पर एक काफ़ी लंबा फाइट का सीन होता है जहाँ पर एंड में आकर के समीर बच्चों को मार देता है। यहाँ पर बच्चों के पिता समीर को मारने वाले थे कि तभी वहाँ पर पीछे से उसी लड़के का भाई उसी बच्चों के पिता को मार देता है। दूसरी तरफ क्योंकि उस लड़की ने कोमा से बाहर आकर के गवाही दे दी होती है, तो अब यहाँ पर पुलिस जा रही होती है ठाकुर जी को अरेस्ट करने के लिए। और अब ठाकुर जी जो कि काफी ज्यादा घटिया होती है, यहाँ पर हमें एक और बात पता चलती है कि वो लेस्बियन भी होती है और उन्होंने भी अपने पास में एक लड़की को ऐसी बंदी बना करके रखा होता है जिसके साथ वो भी गलत करती है। और ऐसे ही जब वो लास्ट टाइम भी उसे परेशान करती है तो अब उस लड़की का पारा पार हो जाता है और वो बालों में लगाने वाली पिन को उसकी गर्दन पे मार देती है, जिससे कि ठाकुर जी की भी वहीं पर डेथ हो जाती है। और समीर फाइनली इजिप्ट से वापस आ जाता है, जहां पर उसे ये पता चलता है कि नरगिस एक बार फिर से प्रेग्नेंट है। और यहाँ पर मलिहाबाद जहाँ पर समीर रहता होता है, वहाँ के लोग समीर को बहुत ज़्यादा पसंद करने लगते हैं और उनके लिए वो मसीहा होता है। साथ में काफ़ी सारी पॉलिटिकल पार्टीज उसे टिकट देने के लिए भी आ जाती है और यहीं पर यह मूवी खत्म हो जाती है। इस मूवी का नाम था Khuda Haafiz Chapter 2, जो कि 2022 में रिलीज हुई है। इसकी I am D B rating है 9.0 आउट ऑफ 10। तो अगर आपको हमारा Explain पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.